Hello friends, welcome to back my channel. आज के मेरे इस वीडियो का टॉपिक है यूरिक एसिड पार्ट टू। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि इससे रिलेटेड मैंने एक वीडियो पहले से डाल रखी है जिसमें मैंने आपके साथ यूरिक एसिड के बारे में बहुत सी बातें शेयर की है कि जैसे यूरिक एसिड क्या है, इसके सिम्टम्स क्या हैं, इसके बचाव के लिए हमें क्या क्या करना चाहिए और अगर जिन लोगों को यूरिक एसिड का प्रॉब्लम ज़्यादा हो रहा है उन उन लोगों को क्या क्या अवॉइड करना चाहिए, क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करने से पहले आज मैं आपको यूरिक एसिड के बारे में फिर से एक बार बता दूँ कि यूरिक एसिड क्या होता है। यूरिक एसिड अपनी बॉडी का एक वेस्ट प्रोडक्ट होता है जो कि पूरी बॉडी का मेटाबॉलिज्म एंड होने के बाद सबसे एंड में यूरिक एसिड बन के तैयार होता है, जो कि किडनी के रास्ते से, किडनी से छनकर यूरिन के साथ रास्ते से बाहर निकलता है। तो यूरिक एसिड की जो प्रॉब्लम है वो कुछ लोग सीरियसली नहीं लेते हैं, जो कि जो कि एक गंभीर बीमारी है। कई बार लोगों को क्या होता है कि टेस्ट में पता चलता है कि यूरिक एसिड का लेवल बढ़ा हुआ है, लेकिन वो इसे लाइटली ले लेते हैं। आइए जानते हैं इस इस प्रॉब्लम को हमें सीरियसली क्यों लेना है। और इसी के साथ मैं आपको यूरिक एसिड का जो पार्ट टू है वो बताऊंगी। यूरिक एसिड जो है अपने बॉडी का जो मेटाबॉलिज्म सिंड्रोम का ही एक पार्ट है। जी हाँ दोस्तों, यूरिक एसिड जो कि अपनी बॉडी के मेटाबॉलिज्म सिंड्रोम का ही एक पार्ट होता है। मेटाबॉलिज्म सिंड्रोम मतलब कि जिसमें बॉडी का मोटापा, डायबिटीज़ होना और ब्लड प्रेशर का बढ़ा होना, साथ ही कोलेस्ट्रॉल का हाई रहना, इस कॉम्बिनेशन को मेटाबॉलिज्म सिंड्रोम बोलते हैं। जिन लोगों में ये चीज़ें देखी जाती हैं उन लोगों का यूरिक एसिड का लेवल हमेशा हाई रहता है। तो आइए बात करते हैं यूरिक एसिड के बढ़े लेवल को घटाने के लिए, मतलब कि इसके इलाज के बारे में। जी हाँ दोस्तों, यूरिक एसिड के इलाज का मतलब ये नहीं है कि सिर्फ दवा ही खाएं, मेडिसिन लेने से ही प्रॉब्लम ठीक नहीं होगी। इसके साथ आपको बहुत से परहेज़ भी करने पड़ेंगे, क्योंकि कई बार क्या होता है कि कई छोटे-छोटे रोग जो हैं वो हमारे भोजन संबंधित ही होते हैं। तो आइए जानते हैं यूरिक एसिड में आप कौन-कौन से चीज़ों को अवॉइड करें। पहली बात तो आपने वेजिटेबल्स में आपने क्या कहा, बैंगन बैंगन नहीं खाना है, पालक, गोभी, फूल गोभी, मशरूम, बीन्स, भिंडी और जड़ों वाली सारी सब्जियां जैसे कि अरबी और आलू, जिमीकंद, इन सभी चीज़ों को अवॉइड करें। इनके साथ ही अल्कोहल, बीड़ी, तंबाकू, गुटखा और नॉनवेज जैसे प्रोडक्ट सभी एकदम से बंद कर दें। इसी के साथ आपने यूरिक यूरिक एसिड के लेवल को कम करने के लिए आपने कौन-कौन सी चीज़ें खानी है सब्जियों में, शिमला मिर्च, गाजर, धनिया, खीरा, पुदीना, टमाटर, आंवला, अमरूद। जी हाँ दोस्तों, इन्हीं चीज़ों का आपने सेवन करना है। और इन चीज़ों के साथ साथ आपने meditation, yoga, morning walk, exercise ज़रूर करें। और ध्यान रहे आपने पानी ज़्यादा पीना है। और जिन लोगों का यूरिक एसिड बढ़ा हुआ होता है उन लोगों को एक बात का ख़ास ख्याल रखना है कि उनको कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, क्योंकि पेट साफ़ होना बहुत ज़रूरी है।
क्योंकि कब्ज़ की प्रॉब्लम में क्या होता है कि जो जो मैंने आपको डाइट बताई है उन सब चीज़ों का जो फ़ायदा है वो तभी होगा अगर आपका पेट साफ़ होगा। तो ये थी मेरी आज की वीडियो uric acid part two. अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड किसी भी बात को पूछना है, कोई भी क्वेश्चन करना है तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हैं। तो कमेंट में ज़रूर बताइए कि आपको मेरा मेरा वीडियो कैसे लगा और मेरे इस चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आगे के नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। और अगर आपको कोई भी हेल्थ प्रॉब्लम हो तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं कि आपको कौन सी हेल्थ प्रॉब्लम के लिए नया वीडियो चाहिए, तो उसी से रिलेटेड मैं आपको एक नया वीडियो बताऊंगी। Thanks for watching video.